नमस्कार, TPV NEWS में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ रूपल शर्मा। आइए रुक करते हैं खबरों की ओर। जयपुर में प्रतापनगर थाना इलाके में स्थित शर्मा कॉलोनी में एक तीन मंजिला मकान में किराए से रहने वाली युवती का गला रेत कर हत्या करने का मामला सामने आया है। सूचना मिलते ही पुलिस सहित एफएसएल की टीम मौके पर पहुंची व घटनास्थल का मौका मुआयना कर साक्ष्य जुटाए। फिलहाल हत्या करने वाले हत्यारों का पता नहीं चल पाया है। प्रारंभिक पड़ताल में सामने आया कि युवती की हत्या करने के बाद हत्यारा उसका मोबाइल भी ले गया है। साथ ही कमरे में गला रेतने के काम में लिया जाने वाला चाकू, अन्य धारदार हथियार भी नहीं मिले हैं। फिलहाल पुलिस मामले की जांच पड़ताल में जुटी हुई है। थानाधिकारी श्री मोहन ने बताया कि थाना इलाके में एक तीन मंजिला मकान में किराए से रहने वाली सीमा मीणा की किसी ने गला रेत कर हत्या कर दी। वह अपने भाई अमन के साथ जयपुर के प्रतापनगर इलाके में किराए से रह रही थी। हत्या के बाद मौके पर पहुंचे मकान मालिक ने कमरे में खून बिखरा हुआ देखा। फर्श पर सीमा की लाश पड़ी मिली। उसका गला कटा हुआ था। तब मकान मालिक ने सीमा के भाई अमन को फोन कर सूचना दी। सूचना मिलने पर पुलिस, एफएसएल व डॉग स्क्वाड टीम भी मौके पर पहुंची। हत्या की इस वारदात में एक परिचित युवक पर शक जताया जा रहा है। फिलहाल पुलिस मामले की छानबीन कर रही है। जयपुर में सिंधी कैंप थाना पुलिस ने कार्रवाई करते हुए काफी दिनों से फरार चल रहे दो स्थायी वारंटी को गिरफ्तार कर लिया है। थानाधिकारी गुंजन सिंह ने बताया कि 19 साल से फरार चल रहे सईद व 14 साल से फरार चल रहे नवीन कुमार शर्मा को मुखबिर की सूचना पर पुलिस टीम ने गिरफ्तार कर लिया है। यह दोनों ही आरोपी काफी दिनों से पुलिस से बचने के लिए अपना निवास स्थान बदल कर रह रहे थे। इसके अलावा पुलिस ने दो स्थायी वारंट का निस्तारण भी किया है। पुलिस फिलहाल आरोपियों से पूछताछ कर रही है। देश में पेट्रोल डीजल की कीमतें और महंगाई बढ़ने के खिलाफ कांग्रेस का पिछले एक सप्ताह से विरोध प्रदर्शन चल रहा है। इसी क्रम में जयपुर में कांग्रेस के प्रदेशाध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा के नेतृत्व में साइकिल रैली निकाली गई। इस दौरान डोटासरा ने महंगाई के मुद्दे पर मोदी सरकार को घेरा। अल्बर्ट हॉल से गांधी सर्किल तक निकाली इस रैली में पीसीसी चीफ के साथ परिवहन मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास, जयपुर की पूर्व मेयर ज्योति खंडेलवाल सहित कई विधायक और कांग्रेस के पदाधिकारी शामिल हुए। मशहूर एक्ट्रेस सुरेखा सीकरी का 75 साल की उम्र में कार्डियक अटैक से निधन हो गया है। अभिनय की दुनिया में 50 साल तक सक्रिय रही सुरेखा को सबसे ज्यादा पहचान बालिका वधू में अपने किरदार कल्याणी देवी के रूप में मिली। इस सख्त दादी सा के किरदार ने उन्हें घर-घर में पॉपुलर कर दिया। उन्हें आखिरी बार जोया अख्तर की घोस्ट स्टोरीज में सेगमेंट में देखा गया था। सुरेखा सीकरी के करियर की बात करें तो उन्होंने फिल्म किस्सा कुर्सी का से अपने फिल्मी सफर की शुरुआत की थी। यह फिल्म 1978 में रिलीज हुई थी। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कोविड 19 महामारी को दृष्टिगत रखते हुए राज्य में निजी व सार्वजनिक क्षेत्र में चिकित्सा सुविधाएं विकसित करने के उद्देश्य से भूमि रूपांतरण पर प्रीमियम राशि में 50% छूट प्रदान करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के इस निर्णय से कोविड वैश्विक महामारी के दौरान व भविष्य में आपदा की स्थिति में प्रदेशवासियों के लिए एलोपैथी, आयुर्वेदिक, प्राकृतिक होम्योपैथिक, यूनानी आदि क्षेत्रों में चिकित्सा सुविधाएं विकसित करने हेतु निजी व सार्वजनिक क्षेत्र को प्रोत्साहन मिल सकेगा। सीएम गहलोत ने राजस्थान सरकार स्वास्थ्य योजना के लिए राज्य बीमा व प्रावधायी निधि विभाग में नए कार्यालय के गठन व इसके लिए विभिन्न पदों के स्थानांतरण पर सृजन की मंजूरी दी है। उन्होंने इस कार्यालय के लिए ग्यारह नवीन पदों के सृजन को भी मंजूरी दी है। जोधपुर बावड़ी सहित आसपास के क्षेत्रों में हुई मानसून की बारिश के बाद किसानों ने खेतों में बुआई करना शुरू कर दिया है। आपको बता दें कि इस बार मानसून देरी से आने की वजह से किसानों के चेहरे पर चिंता की लकीरें देखी गई, लेकिन अब झमाझम बारिश के बाद किसानों के चेहरे पर रौनक लौट आई है। बावड़ी सहित आसपास के ग्रामीण इलाकों में सावन की फसल में बाजरा, मूंग, तिल की बुआई किसानों द्वारा की गई है। राजस्थान में देर से सक्रिय हुआ मानसून पहली बार बांधों पर मेहरबान हुआ है। गुरुवार को चूरू समेत कई जिलों में बारिश हुई। हालांकि बाकी जगह बारिश न होने से तापमान फिर बढ़ गया है। जयपुर में यह सैंतीस दशमलव नौ डिग्री तक रहा। अच्छी खबर यह है कि इस साल पहली बार मानसून जयपुर सहित चार जिलों की एक करोड़ आबादी की प्यास बुझाने वाले बीसलपुर बांध पर मेहरबान हुआ है। बताया जा रहा है कि सत्रह से अठारह जुलाई को उत्तर पूर्वी राजस्थान के आसपास एक साइक्लोनिक सिस्टम बनने से भरतपुर, जयपुर, कोटा संभाग के कुछ जिलों में कहीं-कहीं तेज बारिश हो सकती है। राज्य सरकार ने प्रदेश के पांच जिलों में छह उपखंड अधिकारी कार्यालय खोलने की प्रशासनिक व वित्तीय स्वीकृति जारी कर दी है। इसके साथ ही सरकार ने दस जिलों में चौदह नए तहसील कार्यालय खोलने के आदेश भी जारी किए हैं। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत द्वारा की गई बजट घोषणा के बाद राजस्व विभाग द्वारा आदेशों के बाद नए तहसील व एसडीएम कार्यालय खोलने से लोगों को भूमि संबंधित कार्यों के लिए ज्यादा दूर नहीं जाना पड़ेगा। वहीं युवाओं को शैक्षिक प्रमाण पत्र बनवाने जैसे कार्यों के लिए भी नहीं भटकना पड़ेगा। मानसून सक्रिय होने के साथ ही बीकानेर शहर में बारिश भले ही नहीं हो रही, लेकिन उम्मीद अभी बनी हुई है। मौसम विभाग ने शुक्रवार को जारी चेतावनी में भी बीकानेर का उल्लेख किया है। बीकानेर के अलावा जयपुर, दौसा, चूरू, अजमेर, टोंक, श्रीगंगानगर, जैसलमेर व नागौर में बारिश की उम्मीद की जा रही है। बीकानेर शहर में बारिश कम हुई है, लेकिन ग्रामीण क्षेत्रों में झमाझम वर्षा हो चुकी है। बीकानेर में गुरुवार को बादल तो आए, लेकिन बरसे नहीं। शहरी क्षेत्र में शाम करीब छह बजे बादलों की गड़गड़ाहट भी हुई, लेकिन चंद सेकंड की झिमझिम के बाद तेज हवा में बादल कहीं और चले गए। देश में स्मार्ट सिटी मिशन शुरू होने के बाद पाँच साल में पहली बार राजस्थान की चारों स्मार्ट सिटी ने टॉप थर्टी में रैंक हासिल की है। 2015-16 में शुरू हुई स्मार्ट सिटी मिशन के बाद पहली बार राजस्थान जैसे किसी कांग्रेस शासित राज्य को पहली रैंक मिली है। इससे पूर्व राजस्थान दूसरे नंबर पर था। स्मार्ट मिशन कार्यों की मॉनिटरिंग के साथ काम करने के लिए राजस्थान ने आंध्र व गुजरात से अधिक अंक प्राप्त करते हुए प्रथम स्थान पाया। सौ स्मार्ट सिटी की रैंकिंग में झीलों की नगरी उदयपुर ने पहली बार टॉप टेन में जगह बनाकर पांचवी रैंक हासिल की है। कोटा दसवें, अजमेर बाईसवें व जयपुर अट्ठाईसवें स्थान पर रहा। यूडीएच मंत्री शांति धारीवाल ने बताया, कोरोना काल में भी विकास कार्यों की गति बनाए रखने से प्रदेश ने पहला स्थान पाया है। बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। देखते रहिए द पीपल वॉइस।